तो गाइस आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है और आज हम रिसर्च करने वाले हैं Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited पे। तो इसका शॉर्ट फॉर्म है GRSE। आप फाइंड आउट करेंगे तो आपको GRSE के नाम से मिल जाएगा ये स्टॉक लिस्टेड। तो अब इसका करंट प्राइस 782 है और ये कंपनी ship building company है इंडिया के अंदर, ठीक है, under the administrative control of Ministry of Defence. Okay, defence तो क्या हुआ इससे, मतलब गवर्नमेंट कंपनी है मोस्ट प्रोबेबली। चलिए पहले वही जानते हैं, गवर्नमेंट कंपनी है ये, या it's a government company, we know it, मैंने आपको सामने ही दिखा दिया। Now we will discuss about it, क्या चीज़ है, कैसे है। तो ये है एक mid cap company, eight nine thousand crore market cap के साथ, और इसका करंट प्राइस अभी 782 है। इसका हाई लो दोनों आप देख सकते हैं, लगभग it has doubled over over year, ठीक है। स्टॉक का पी थर्टी है, हायर साइड में है थोड़ा सा। आर ओ सी अच्छा है इसका, आर ओ ई भी बहुत अच्छा है, अच्छा लगा मेरे को ये देख के। एंड एक अगर अपन इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ ले तो, तो अपन देख ही सकते हैं, जैसे जैसे कि अपन देख ही सकते हैं इसमें सब लिखा गया है कि ये क्या है, किसके नाम के किसमें है ये। But the thing is main इनका ship building सेगमेंट है, तो अपन मेनली इसके बारे में ही डिस्कस करेंगे सब कुछ। Majority of products manufactured by GRSE are supplied to central and state government and entities owned by and controlled by the government, i.e. the Navy and Indian Coast Guard. ठीक है, वही है, गवर्नमेंट को ज़्यादा करती है ये। और engineering division less than one percent of revenue, ये बहुत सारे इनके डिवीजन है भाई। चलिए ये सब रहने देते हैं अपन। मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ देख लेते हैं इनकी। To build twenty warship concurrently. These include 8 large warship and 12 medium-sized warship. They have also proven, okay, ठीक है, लिखा हुआ है सब कुछ। ये सब पुराना डेटा रहता है तो मैं इतना देखता नहीं हूँ, पुराने डेटा पे अपन ध्यान नहीं देंगे, अपन सीधा नए डेटा पे ध्यान देंगे। तो ये इसका चार्ट है, ये एकदम लो बनाया है इधर इसने, एंड then it's spiked, वही चीज़ है। और फिर अगर अपन देखें इसके क्वार्टर रिजल्ट्स पे, तो अपन देख सकते हैं इसका चार्ट अच्छा ग्रोइंग तरफ है, क्योंकि 300 से 900 कर दिया इन लोगों ने सेल्स। एक्सपेंसेस कम किए हैं, नहीं किए हैं कम, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। सेल्स कितनी बड़ी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 42 49, ज़्यादा फ़र्क नहीं हो, कभी कभी तो 2 भी आ जाता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब उसको ये लोग कन्वर्ट कैसे करते हैं, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। आप ये सोच के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मत देखिए, आप अदर इनकम भी देख लीजिए, उससे प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ जाता है इनका, ये देख सकते हैं अपन यहाँ पे दोनों में फ़र्क। फिर आता है नेट प्रॉफिट में, तो नेट प्रॉफिट टैक्स के बाद होता है, टैक्स लगने के बाद, तो 58 से 88। लेट्स सी मार्च का क्या रिजल्ट आ सकता है। 58 से 48, 47 आया, 57 आया। अब मैं एक ऑर्डर बुक देख के आपको बता दूंगा कि क्या रिजल्ट आ सकता है, एक अजम्पशन दे सकता हूँ मैं अपना।
और प्रॉफिट एंड लॉस के नंबर ज़्यादा ग्रोइंग नहीं है, average I can say, average company है, अभी भी खास कंपनी नहीं है एकदम अभी तक। क्या पता ऑर्डर बुक से वो वापस हो जाए। मैंने के एन आर कंस्ट्रक्शन पे भी वीडियो डाली है, वो भी एवरेज कंपनी है फंडामेंटल थ्रू, बट इसकी ऑर्डर बुक बहुत ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए मैंने आपको सजेस्ट की थी वो, ठीक है। और फिर सेल्स सब दिए हुई है, नहीं नहीं इसमें मज़ा ही नहीं आया इतना खास, अपन ये नहीं प्रॉफिट एंड लॉस को रहने देंगे। थ्री इयर्स के अच्छी है compounded sales growth, profit growth ten percent भी ठीक है, सी ए जी आर अच्छा है, return on equity is also on the good side, ठीक है। और फिर बैलेंस शीट मेन अपन देखते हैं हमेशा, तो बैलेंस शीट देखेंगे अपन, ये दोनों को बंद कर देंगे। Main reserves, borrowings, Investments और फिक्स्ड एसेट्स देखेंगे, जबकि इन द अदर एसेट्स और अदर लाइबिलिटीज़ में अदर लाइबिलिटी आइटम्स और अदर एसेट आइटम्स दी हुई है, जिसके बारे में अपन को कोई डिस्क्लोजर नहीं मिलता है, ठीक है। तो वही चीज़ है, तो अपन वो जान नहीं पाएंगे। चलो रिजर्व्स बढ़े हैं, बोरोइंग्स कम हो गई है, नाइस, दोनों प्लस पॉइंट मिल गए। फिक्स्ड एसेट्स कम हुए हैं, ठीक है, बहुत बड़ी बात नहीं है, फोर करोड़ के फिक्स्ड एसेट्स कम हुए हैं और इन्वेस्टमेंट्स बढ़ चुकी है, तो इसकी balance sheet is nice, nice balance sheet, okay, we can say it's nice balance sheet. Cash flows positive में है, अच्छी बात है, चलो बहुत अच्छी बात है। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में पैसा उठ रहा है, क्या चीज़ में, बहुत सारी इन्वेस्टिंग, अदर अदर बहुत है इसमें, अदर अदर की चीज़ बहुत दी हुई है, रेशियोज़ दिए हुए हैं, ratios are very very bad bad, क्योंकि इनको टाइम लग रहा है कन्वर्जन में। कैश कन्वर्जन साइकिल में मेरे को अभी भी अच्छा नहीं लग रही है कंपनी, इसलिए मेरे को थोड़ा नहीं जम रहा है अभी तक। कैश कन्वर्जन साइकिल अच्छी नहीं है क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि इनका ऑर्डर जो होता है ना वो बन के रेडी रहता है, बट वो बाद में गवर्नमेंट बाद में लेती है उसको जब उनको नेसेसिटी होती है, तो वहीं पे दिक्कत आ रही है इस कंपनी में। और तो कहीं दिक्कत नहीं है इतनी खास, बट वहीं पे ये दिक्कत आ जा रही है कि गवर्नमेंट उसको उसी टाइम पे नहीं ले रही है, सिंपल सी बात, ठीक है। तो इसलिए चलती है वो, वो कैश कन्वर्जन साइकिल। अब प्रमोटर्स के पास सेवेंटी फाइव परसेंट होल्डिंग है इस कंपनी की, सेवेंटी फाइव परसेंट गवर्नमेंट के पास है, मतलब सिंपली बात करें तो। और एफ आई आई स्टेक बेच रहे हैं, डी आई आई भी लगभग स्टेक को कॉन्स्टेंट ही रखे हैं और इसको यही खरीद रहे हैं, पब्लिक ही खरीद रही है, जो स्टेक खरीद रही है वही चीज़ है। तो थोड़ा नेगेटिव दिख रहा है, नेगेटिवनेस। Let's see the, मेरे को बस एक इन्वेस्टर्स प्रेजेंटेशन खोलने दो, उसमें मेरे को कुछ नहीं देखना है, ऑर्डर बुक देखनी है बस, और कुछ भी नहीं देखना है। ट्रांसक्रिप्ट नहीं भाई, एक सेकेंड, ये तो ट्रांसक्रिप्ट ही आ रही है पूरी। इन्वेस्टर्स प्रेजेंटेशन किधर है? एक तो गाइज़ अभी लेटेस्ट कोई प्रेजेंटेशन नहीं आया है तो अपन इसका ऑर्डर बुक अपन गूगल से निकाल लेते हैं फटफट। GRSE का ऑर्डर बुक ओके अभी निकाल लेते हैं अपन। इसके पास अभी लेटेस्ट नवंबर तक का ही डेटा है, ठीक है? नहीं, एक सेकेंड रुक जाइए बस। ट्वेंटी थ्री का ही डेटा मिलेगा अपन को मेन तो। इसके बाद सितंबर थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक twenty three thousand seven hundred forty crore के ऑर्डर पेंडिंग है, ठीक है? तो मतलब मार्केट कैप से ट्रिपल ऑर्डर तो पेंडिंग है इसके पास। अच्छी चीज़ है जो। तो ऑर्डर बुक तो अच्छी है, चलिए इसका फट फट अपन सीधा ट्रेडिंग व्यू पे टेक्निकल्स देख के अपन टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं। अगर कुछ दिखा अच्छा मेरे को ब्रेकआउट या कुछ तो मैं आपको बता दूंगा, नहीं तो रहने दीजिए। आप जाइए, आपको लगता है भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ऑर्डर बुक बहुत अच्छी है। Order book is really really strong, okay? तो वो देख के आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक तो गाइस मैंने देखा फोर आवर्स के चार्ट में, वन डे के, वन वीक में मेरे को कोई ऐसा फाइंड आउट नहीं हो रहा है कि ब्रेकआउट देगा या रेजिस्टेंस या सपोर्ट या कुछ फाइंड आउट नहीं हो रहा है ऐसा, ये बात चल रहा है। तो टेक्निकल एनालिसिस इसका रहने दीजिए, फंडामेंटल पे इसके लगाइए आप, ठीक है। फंडामेंटल के हिसाब से अगर अपन लगाते हैं तो we can expected to be around thirteen hundred in maybe two years, yes for sure. Two years में ही थर्टीन हंड्रेड पहुंच जाएगा आराम से GRSE। आप इसका टारगेट लगा लीजिए थर्टीन हंड्रेड का टू इयर्स में, ठीक है, which is just लगभग डबल, लगभग eighty percent return, eighty percent return है टू इयर्स में, ठीक है। आप इस पर लगा सकते हैं क्योंकि इसकी ऑर्डर बुक के हिसाब से मेरे को लगता है ये थर्टीन हंड्रेड आराम से जा सकता है। तो वही देख के आज की वीडियो में यहीं पे एंड करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस सेफ इन्वेस्टिंग।